अपनी एक हरकत की वजह से Ranveer Singh और जैकलिन फर्नांडिस बुरी तरह से फंस गए हैं। Advertising standard council of India ने 28 इन्फ्लुएंसर्स की लिस्ट जारी की है। ये वो सेलिब्रिटीज़ हैं जो लोगों को बेवकूफ़ बनाकर ब्रांड्स का प्रचार कर रहे हैं। दरअसल सरकार की तरफ से सभी को ये निर्देश जारी किया गया है कि जो भी सेलिब्रिटी किसी भी ब्रांड का प्रमोशन अपने इंस्टाग्राम या फिर दूसरे किसी सोशल साइट से करता है तो उसमें पेड पार्टनरशिप लिखना ज़रूरी है, जिससे देखने वाले को साफ पता चल जाए कि जो चीज़ सेलिब्रिटी उसे दिखा रहा है वो उस प्रोडक्ट का प्रमोशन कर रहा है। लेकिन जब advertising standard council of India ने सेलिब्रिटीज़ की प्रोफाइल को चेक किया तो पता चला कि Ranveer Singh और जैकलिन फर्नांडिस खुलकर नियमों की धज्जियां उड़ा रहे हैं। जैकलिन अपने इंस्टाग्राम अकाउंट से कलर बार लिपस्टिक का प्रचार कर रही थी। आप देख सकते हैं कि जैकलिन ने कहीं भी अपने पोस्ट में पेड कंटेंट का टैग नहीं लगाया है। वहीं Ranveer Singh को उनके इंस्टाग्राम अकाउंट पर मान्यवर का प्रमोशन करते हुए देखा जा सकता है, लेकिन उनके पोस्ट में भी कहीं भी डिस्क्लेमर में उन्होंने टैग का इस्तेमाल नहीं किया है। इन स्टार्स के साथ बड़ी टीम काम करती है, उसके बावजूद ये खुले तौर पर नियमों का उल्लंघन कर रहे हैं। कुछ लोगों का मानना है कि जब स्टार्स किसी भी ब्रांड का प्रमोशन इस तरह से बिना पेड पार्टनरशिप बताकर करते हैं तो इसके लिए वो कंपनियों से ज़्यादा फीस चार्ज करते हैं। हालांकि इस बात में कितनी सच्चाई है ये तो नहीं पता, लेकिन रणवीर और जैकलिन की इस हरकत से advertising standard council of India बहुत नाराज़ है और वो दोनों के खिलाफ अब सख्त एक्शन लेने की बात कह रही है। अब देखना होगा कि इस मामले में इन दोनों के खिलाफ क्या कार्रवाई होती है। फिलहाल इस पूरे मामले पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट में बताइए।